हेलो प्रैंट्स फॉरीरी विडियो को टीन सीरीज होंगे जिसके पहले में हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्विक जॉप कैसे पाएं पर पॉर्ड तो में इसके यह रहेगा कि अगर आप जोपऊव स्केल में टेंस स्केल होके अगर पैसे अर्न करने हैं तो किस तरह से क्या कर सकते हो वो guide करूँगा और तीसरे पार्ट में guide करूँगा कि आप एक बड़ा business develop करना चाहते हो अगर आप चाहते हो कि आपका थोड़ा बड़ा वाला व्यापार हो तो उसके लिए क्या कर सकते हो यह full discussion इन तीन career guidance के अलग अलग videos के पार्ट में करूँगा आज का जो पहला part है इसमें है कि quick job कैसे पाए guys definitely बहुत से लोग होंगे जिनका long term dream होगा कि बहुत बड़ा business करना है और middle term goal होगा कि आर एक अच्छी से अपना stable job type का हो तो वो आपके दिमाग में होगा definitely और पहला job ही है वो है quick job तुरंट job कैसे पाए तो चली आज के वीडियो में खुब detail में discuss करते हैं कि पहले कैसे job ले ले फिर आगे के जो वीडियो से रहेंगे आप खुद ही देखोगे तो आपको idea लगेगा कि तीन वीडियो में काथी कुछ clear हुआ है गैस quick job मतलब कि अभी मुझे तुरंट ही job करना है अब हो सकता है आपके पास skills की कमी हो या फिर skills हो बट उतने label पे सही तरीके से complete नहों तो quick job के लिए क्या आप 15 दिन दे सकते हो अब वो लोग असर 15 दिन के आप 20 दिन ले लो चलिए आप मुझे 20 दिन दे दीजिए अब मैं बताता हूँ कि आप किस तरह से quick job ले सकते हैं आपने अभी तक में कोई भी software नहीं सीखा है कोई भी software नहीं सीखा है कोई problem नहीं है ठीक है अब आपके पास options हैं क्या options हैं एक तो option है कि quick job के लिए तुरण site के लिए आरदस वीडियो देखू और जाके site पर job कर लो बट मैं वो आपको नहीं guide करूँगा क्योंकि फिर क्या होगा कोई job लेते ही फिर आप पर सान भी तो होने लगोगे तो मैं ऐसा guide आपको करने वाला हूँ कि भाई आपको job लेना है office की job लेनी है तो सबसे पहले आप क्या करिए AutoCAD सीख लिजे क्या सीख लिजे? AutoCAD सीख लिजे AutoCAD थोड़ा बहतरी लेबल पर सीखो के तो समझ में आएगा बहुत से लोगों ने बहुत 1500 रुपए के courses कर रखे हुए 1500 रुपए की कीमत आज का टाइम एक बेने दो मेने के recharge होता है तो आप चाहे तो मेरे Unix Civil App पर देख लिजे AutoCAD का course या फिर कहीं पर भी AutoCAD सीख लिजे मैं आपको सजेस करूँगा online जरूर सीखेगा online सीखने से benefit क्या होगा कि एक वीडियो को आप 2-3 वार repeat कर सकते हो जब तक repeat नहीं करोगे न आपको तुरंट जॉब लेनी है न कौसे concept clear नहीं होगे जब तक repeat नहीं करोगे तो मेरा पहला guidance है कि आप कहीं से भी AutoCAD सीखने से और उसके बार इतना जल्दी आपको जॉब लगेगी क्यों? क्योंकि अगर आप market में सर्च करोगे AutoCAD में बहुत धेर सारी जॉब है no doubt salary कम होगी ठीक है? तो इस वीडियो हमारा aim salary नहीं है बड़े पैसे कमाने का मैं part 3 ले आऊंगा, don't worry ठीक है? तो अभी आपको क्या चाहिए? जॉब चाहिए था 10 से 15 हजार रुपए के बीच में कोई 12 दे सकता है, कोई 13, कोई 14, कोई 15 ये आपके उपर depend करता है बट जो आप अभी बैठे होना घरों में बैठे होना, तो आपके लिए इस AutoCat कहीं से भी 15 दिन 10 दिन लगेगा, दम प्रिपेर करने ज़े और फटा फट इंटर्वी देना है स्टार्ट करिए, इंटर्वी देने के लिए मैं आपको बहुत बार बोल चुका हूँ, इंडिया जॉब्स करके वेबसाइट है, उस पर बहुत अच्छे-चे AutoCat के आपको जॉब्स मिल जाएंगे, दूसरा आपको मिल जाएगा ये अपना जॉब्स करके अभी अच्छा हूँ, उसका भी रिस्पॉंस मैंने देखा बहुत अच्छा है, अब आप क्या करोगे कि आपको जॉब्स मिल जाए, आप जॉब्स के लिए तो ऐसे भी त्यार हो, अगर आपको AutoCat आता है, लेकिन अब आपको एक किस्टर बहुत आगे बढ़ना चाहिए, क्यों, क्योंकि फिर तो फिर आप बिगनर के थोड़ा से उपर आ चुके हो, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको अगर structure में कहीं से भी interest लगता है, कि मुझे structure बहुत अच्छा लगता है, कहीं से भी stat pro सीख लो, चाहिए Unix CB Lab से सीखो, चाहिए कोई भी platform से YouTube पे बहुत से लोगों अच्छा ने दे रखे हैं, मैंने खुद भी YouTube पे दे रखे हैं, stat pro को अच्छे से सीख डालो, लेकिन केवल stat pro सीखो गे तो जॉब नहीं लगेगे, क्यों? क्योंकि stat pro के साथ concept पूछेंगे ना भाई, आप structure के interview के लिए जा रहे हो, तो आप से पूछेंगे क्या होता है, आप से पूछेंगे wind analysis क्या होती है, seismic analysis क्या होता है, तो क्योंगा software पढ़ पढ़ के मत करना, ठीक है, ऐसे जगह सीखना जहां पर stat pro के साथ, classes के अंदर seismic को practically दिखाते हैं, wind को दिखाते हैं, sea roll को दिखाते हैं, ऐसे जगह से आप तुरंत ही stat pro अगर सीख ल करना बहुत पढ़ेगा, वही मुझे structure से थोड़ा से डल लगता है, तो भूल जाओ ना structure को, अब Revit आपके पास एक अच्छा option है, क्या है Revit, अब मैं आप सच्छेस करूंगा, autocad आपको आता है, यह मैं मान के चल रहा हूँ, Revit architecture और Revit structure दोनों को सीख लो, ठीक है, YouTube से के फिर देखा, पढ़ लिया, मुझे Revit clear हो गया, कभी नहीं होगा, ठीक है, मेरे course को ले लो, तुम हजार बार पढ़ लो, नहीं clear होगा, क्यों, क्योंकि Revit जो है, वो modeling का software है, उसको practice लगता है, ठीक है, कम से कम 50 project अगर आपने किये हैं, तो आप हगदार है, यह कहने के ल अगर तो, तो उनको मत करो, क्योंकि आपने कितना किया है, इस पर important है, ना guys, तो 50 project जल्दी से करो, उसमें से 10 project जो best से best हैं, उनको निकाल के portfolio बनाओ, यूटूब पे मैं बता रखाऊं कि portfolio कैसे बनाना है, आप be modular की job, अब 50 project का मतलब है, कि एक दिन में 2 project आपको करने है, ये quick job उनके लिए है, जो थोड़े से अंदर से powerful है, बस अभी उनको guidance नहीं मिल रहा था, तो भाई guidance के लिए मैं आप बता है, उसके साथ ही साथ मैं अभी तो Instagram पे भी आप लोगोंने message किया था, देखा होगा, सब को मेरे reply किया, तो Unix Civil Instagram जो अपना page है, उस पे मैं daily message कर रह है, Unix Civil Instagram पे साथ मजे में live आऊंगा, आईएगा, आपसे discussion होगा, प्लस, definitely आपके बहुत से चीजों से हम भी तो बहुत सीखते हैं, आपके questions से ही सब questions मैं बोल पा रहा हूँ और यही सब, आप लोगोंने पूछा है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, तो quick job का तीसरा series क क्या है, Revit, ठीक है, Revit में आपको बस बढ़िया सो portfolio बनाना, दस project mention करने, portfolio का video YouTube पर डाला हुआ है, आप इसके बाद apply करना, start करिये, ठीक है, अगर आप best से best बन चुके हैं, 20 से 25 दिन के अंदर, believe करिये, आपके पास job खुद हो के आएगी, किस profile में मिल सकती है, तो भाई, अगर आपने stat pro सीखा है, तो junior structure engineer के profile, या फिर अगर आपका knowledge थोड़ा क्सा कम रहेगा, तो autocad structural development की job आपको मिल जाएगी, अगर आपने Revit सीख रखा है, बहतरी लेबल पे, architecture structure दोनो, तो आपको 3D modular की, या फिर beam modular की, या फिर structural modular, तीन profile में आप job search कर लिए, आपको मिल ही ज लेगा, बट मैं वो नहीं बताऊंगा, क्यों, क्योंकि वो इसके बाद के level से, पहले आप इसमें तो clear करिए, आप या तो अभी beginning, एकदम beginning पर होंगे, autocad सीखो, job start करो, उसके बाद अगर दूसरे पार्ट में अगर आप आ चुके हैं, कि भाई, autocad आपको आता है, तो आप अगर आप इतना कर लेते हो, तो definitely, अब आप quick job के लिए तियार हो, अब आपकी quick job लग चुकी है, अब आएगा दूसरा पार्ट, जिस पार्ट के लिए मैं अभी से बता दू कि उस पार्ट में ये बताऊंगा, कि tension free होके, घर पे बैठके, अच्छी खासी earning कैसे कर सकते हो, कुछ लोगों को जोड के अपने साथ कैसे काम कर सकते हो, अब आपको ये quick job ला, पहला पार्ट अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा है, जिसको share कर दो नैयार, ठीक है, share कर दो तो क्या होगा, हमें motivation मिलेगा, साथ ही साथ Instagram पे आना, आज आपसे बहुत discussion करने वाला हूँ, ऐसा हमरा प्लान है, जलिए thank you so much for watching this video, hope you like this guys, जै हिन, जै भारत!